ओम विश्वानिदेव सवितर्दुरितानि परासु यद्भद्रम तन्नयासु। ओम शांति शांति शांति। सारे संसार में योग का परिचय कराने वाले, योग में निष्ठा जगाने वाले, भोर में सबको जगाने वाले, निद्रा को भगाने वाले, राष्ट्र की चेतना में परम चैतन्य का मिश्रण करने वाले हमारे परम आदरणीय योग ऋषि Swami RAMDEV जी महाराज, भारतीय संस्कृति, वेद, संस्कार, इन सब में अपना पूरा जीवन समर्पित कर वेद विद्या के प्रचार में वेदव्यास प्रतिष्ठान द्वारा संप्रति भारत माता मंदिर सहित सारे देश और विदेश में संस्कार सिंचन करने वाले आचार्य स्वामी गोविंद देव गिरी जी महाराज, स्वामी राम गिरी जी महाराज, परम सम्माननीय मुकुंद काका जी, सम्माननीय विद्वत गण, बंधुओं और मातृशक्ति, छोटे छोटे क्षेत्रों में परमात्मा की सेवा कर रहे हैं, लेकिन पूरे देश में जिस दिन मैं लंदन में था उस दिन भी स्वामी जी महाराज मेरे पास आकर और अपना प्रेम देने वाले थे। स्वामी जी को मालूम नहीं है, न मैंने कभी बताया। मैंने वहाँ के बहुत बड़े सॉलिसिटर और मिनिस्टर जो लेस्टर के हैं, उनको मैंने कहा मेरे देश के पूज्य स्वामी जी महाराज को इस प्रकार का व्यवहार ब्रिटिश सरकार को नहीं करना चाहिए। नाम में भूल गया था ना। तो वो दौड़े दौड़े गए, बोले अरे महाराज आप उनको इतना आदर, मैंने सारी दुनिया उनका आदर करती है। उनको इमिग्रेशन ऑफिस ने थोड़ी देर के लिए डिटेन किया था, मुझे अच्छा लगा। उसने वहां के इमिग्रेशन ऑफिसर को कहा, you are not insulting Swami Ramdev ji, but you are insulting your British government because they have given visa, you have no right to detain him. और स्वामी जी महाराज बड़े आनंद के साथ में इंग्लैंड में घूमे, विश्व में घूम रहे हैं, बहुत अच्छा लग रहा है। महात्मा लोग सरकार से डरा करते हैं, क्योंकि सरकार कभी सरका देती है कहीं ना कहीं, लेकिन जिसके मन में कहीं डर ही ना हो, हम लोग तो प्रहलाद के उपासक लोग हैं, अग्नि में भी बिठा दी जा जाए तो भी हम डरने वाले लोग नहीं हैं। अब है हमारे जीवन, और बिना द्वेष किए हुए, क्योंकि उनको कुछ प्राप्त नहीं करना है, न वो प्रधानमंत्री उनको बनना है, न उनको राष्ट्रपति बनना है, पर जरूर चाहते हैं कि इस देश का राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री भारतीय संस्कृति का उपासक हो, जिससे अपनी परंपरा का रक्षण हो।
आज बहुत आनंद हो रहा है। कल भी आपको कहा था कि जब मैं बेलापुर में आया सब देखा तो हम सब लोग जब बहुत अच्छी कोई बात होती है तो कहते क्या अलबेला कार्यक्रम है। तो मैंने कल आपको कहा कि भाई जब हम जाते हैं वृंदावन में तो वहाँ राधा जी को बोलते हैं अलबेली सरकार, और जब मैं यहाँ आया तो इस गांव को बोला मैंने ये अलबेला गांव है, ये बेलापुर नहीं है। अद्भुत, जहां स्वामी गोविंद देव जी महाराज ने जन्म प्राप्त करने के बाद अपने पिता का ऐसा दिव्य सत्कार सब लोगों को सीखना, सीखना चाहिए। पितृदेवो भव। सबसे पहले दिन पाठशाला में यही तो पढ़ा हमने, मातृदेवो भव, पितृदेवो भव, आचार्य देवो भव, अतिथि देवो भव, राष्ट्र देवो भव। संपूर्ण वेद कंठस्थ हो जाए, ये तो परमात्मा की बड़ी कृपा। इन वेदज्ञ ब्राह्मणों को प्रणाम करता हूं जिन्होंने उन वेद के सेवा करके और ये अपनी प्राचीन परंपरा का रक्षण किया। लेकिन अगर इतना भी याद रहे तो इस देश का बहुत कल्याण हो सकता है। यदि आपकी और हमारी माता दिवंगत हो गई है तो भी हमें मातृदेवो भव का स्मरण करके अब अपनी पूरी भारत माता को ही अपनी माता मानकर और सेवा करनी चाहिए। जब माता की सेवा करते हैं तो उसमें ये नहीं देखा जाता है कि कितना, कितना समय दिया, कितना व्यय किया। ये तो सब व्यापार है जहां सब कुछ दे दिया जाए। भगत सिंह ने दिया, चंद्रशेखर आजाद ने दिया। एक प्रसंग प्रिय, बड़ा प्रेरक मैं सब जगह सुनाता हूं। जब भगत सिंह को फांसी हुई तो उस समय तुरंत उनको लटकाया जा रहा था, दो मिनट बाकी थे। अंग्रेज अधिकारी ने पूछा, अभी दो मिनट शेष हैं, आपकी कोई इच्छा हो तो बताओ। बोले, इच्छा का परित्याग करके ही तो प्राण परित्याग, प्राण छोड़ रहा हूं, लेकिन तुम नहीं मानते हो तो मेरी एक इच्छा तुमने जगा दी कि जितने अंग्रेज अधिकारी हैं, सिपाही हैं, जेलर हैं, सब मेरे सामने खड़े हो जाओ। लोगों को बड़ा आश्चर्य लगा, सब खड़े हो गए, अब तो एक मिनट बाकी। भगत सिंह ने कहा, अब मैं जा रहा हूं दुनिया से, मैं कहूंगा इनकलाब, तुम बोलो जिंदाबाद। वो कैसा बलिदानी महापुरुष था, अपनी जवानी में इनकलाब बोला और जिंदाबाद किससे बुलवाया? अंग्रेजों से बुलवाया। गांधी जी ने और लोगों ने, नेताओं ने बाद में बोला। ये इतिहास की बात लोगों को बतानी चाहिए कि जिंदाबाद तुमने नहीं दिया, एक प्राण देते देते एक देश का शहीद इन जिंदाबाद का नारा अंग्रेजों से लगा के गया।
बहुत अच्छा लग रहा है। पूज्य मदन गोपाल जी के साथ स्वर्गीय जोड़ने का तो मन ही नहीं होता। जो ऐसे पुरुष होते हैं वो तो नित्य परमात्मा के साथ लीन होते हैं। हनुमान प्रसाद जी पोद्दार के साथ कल्याण वाले लिखते हैं नित्य लीला लीन। मुझे भी आज उनके साथ पूज्य मदन गोपाल व्यास जी के साथ शब्द जोड़ने का मन कर रहा है। नित्य कर्मकांड लीन, नित्य वेद लीन, नित्य ज्योतिष लीन, नित्य ब्राह्मणत्व लीन, नित्य विश्व कल्याण लीन, ऐसे मदन गोपाल व्यास जी का स्मरण कर रहे हैं। बड़ा अच्छा नाम उनके पिताजी ने दिया होगा। आप देखें, जिसको मद न, जिसको सब कुछ मिलने के बाद अहंकार नहीं होता, भैया वही मदन गोपाल हो सकता है, दूसरा हो ही नहीं सकता। मदन मोहन, हमारे यहाँ दूसरा शब्द भी है मदन मोहन। लेकिन उस संस्कृति को बुरा नहीं मैं कहता हूं, लेकिन हमारे यहाँ जब मदन मोहन बोलते हैं तो मद न मोह न, उनके यहाँ बोलते हैं मोह मद, भगवान दया करे। <laughs> मैं अब इसकी व्याख्या नहीं करूंगा। तो निवेदन यह कर रहा था कि पूज्य मदन गोपाल व्यास जी ने, हमारे किशोर व्यास जी महाराज, आज हमारे अत्यंत आदरणीय राष्ट्र संत और गोविंद देव जी महाराज, आपको बड़ी प्रसन्नता हो रही है, लेकिन मैं ज्यादा प्रसन्न हूं। जब किसी का कोई दीक्षित शिष्य सारे संसार में इतना पूजित हो जाए कि लोग धीरे धीरे गुरु का विस्मरण करने लगे, तब गुरु को सोचना चाहिए मैं जीत गया हूं, शिष्याति चेत पराजय। पूरे देश में उनको लोग आमंत्रित करते हैं, बड़ी आदर के साथ में अपनी संस्कृति का प्रचार कर रहे हैं। बेलापुर को नमस्कार, बेलापुर के निवासियों को, अहमदनगर को, औरंगाबाद को, बीच में देवगढ़ स्थान आया उसका दर्शन किया, उन पूज्य भास्कर गिरी महाराज को, रामगिरी महाराज को, मंच पर विराजमान समस्त संतों को, और आप सबको प्रवचन करता नहीं, तिरपन वर्ष हो गए बोलते हुए। जब बोलता हूं तो लगता है कि भगवान मेरे सामने बैठे, वो मुझे कान में कहते हैं सत्यमित्रानंद पुष्पों की वर्षा कर, लाऊंगा कहां से? भगवान कहते तेरे मस्तिष्क की डलिया में फूल मैं भेजता हूं, तू माली बनकर सेवा कर। और मैंने माली बनकर आप सब विराट परमात्मा पर शब्दों के पुष्प चढ़ाए। आप सबको नमस्कार। दो दिन मैं बोलता रहा हूं, इसलिए इस समय बोलने की आवश्यकता नहीं। एक बार पुनः पूज्य नित्य लीलानीन मदन गोपाल व्यास जी के प्रति अपनी अनंत श्रद्धा व्यक्त करते हुए, उनके परिवारी जनों परिवारीय जनों को शुभकामना देते हुए, आप सब लोगों ने इतने उत्साह से बनाया सुंदर उत्सव, आप सबको बहुत बहुत नमस्कार, प्रणाम, क्योंकि आप परमात्मा के रूप हैं। स्वकर्मणा तम अभ्यर्च सिद्धिम विन्दति मानवः। वो मानव जो अपने कर्म को पूजा बनाता है उसे सिद्धि मिलती है। मैंने अपने प्रवचन को अर्चना बनाया, मेरे विराट श्रोता मेरे भगवान बने। एक बार पुनः शब्दों का समर्पण और अपने, अपने कार्यक्रम को आगे, जिनके लिए आप बड़े उत्साह से आए, जहां भी जाते हैं। पूज्य RAMDEV जी महाराज का भी मेरे पर बड़ा बड़ा आदर भाव है। जब मिलते हैं तो ऐसा लगता है कि हमारा फिर से वो योग ऋषि महाराज, हमारी संस्कृति, हमारा AYURVEda, हमारे गुरुकुल, ये सबसे जागृत हो रहे हैं और उनका ये विस्तार सारे संसार में होता जा रहा है। विरोध करने की आवश्यकता लोग समझते होंगे, लेकिन हम लोग गंगा के तट पर दोनों रहते हैं और हमने कई बार गंगा जी को देखा है, वो बड़ी-बड़ी शिलाओं के ऊपर अपनी लहर मारती। मैंने गंगा जी से पूछा, आप इस शिला से क्यों टकरा रही हैं माँ, जाने दो। बोले नहीं, यह मेरे सामने आया विरोध करने के लिए, मैं इसको थप्पड़ मार मार कर शिवलिंग बना दूंगी और ये जाके किसी गांव में पूजा का पात्र बन जाएगा। विरोध करने वालों को समझ लेना चाहिए, उनके शवत्व को दूर कर शिवत्व का स्मरण कराने के लिए हमारा आंदोलन है, हमारी क्रिया है, हमारे विचार हैं, किसी व्यक्ति से विशेष नहीं, किसी संस्था का विरोध नहीं। इस हमारी संस्कृति को जो प्रच्छन्न रूप से मिटाकर किसी विदेशी विचार को यहाँ स्थापित करना चाहते हो, वो कितने भी अपने प्रिय न हो, प्रिय हों, लेकिन आवश्यकता पड़ने पर यदि अर्जुन द्रोणाचार्य का विरोध कर सकते हैं, भीष्म पितामह का कर सकते हैं, तो हम सब लोग भी आवश्यकता पड़ने पर शत ऐसा करना पड़े तो बिना द्वेष भाव से हम राष्ट्र के रक्षण के लिए काम करेंगे। मुझे विश्वास है योग ऋषि पूज्य RAMDEV जी महाराज का स्वप्न जो धीरे धीरे साकार हो रहा है, अब वो स्व-, स्वप्न नहीं रहेगा, वो राष्ट्र का जीवन बनेगा, राष्ट्र की धारा बनेगी, मानव का चिंतन होगा, संस्कारी समाज होगा, भारत की जय होगी, वैदिक धर्म की पताका फैलेगी, आप उसमें सहयोगी बनेंगे। लाखों लोग बंदर बनकर राम जी के साथ इकट्ठे हुए थे और तब विजय प्राप्त हुई थी। आज तो बड़ी अच्छी बात है, अब वानर नहीं, अब हम सब लोग वानरों का काम कलयुग में कर कर और राम का राज्य लाने का प्रयत्न करेंगे। बोलो सच्चिदानंद भगवान की जय।